आपको पसंद आए तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में बेल आइकोन दबाएं ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे असलाम वालेकूम एंड हेलो फ्रेंज आप सब का खेर मकदम हैं आज हम बना रहे हैं चिकन सिक्स्टी फाइफ चिकन सिक्स्टी फाइफ बनाने के लिए मैंने लिए 300 ग्रामस बॉनलेस चिकन और इसके माने 1.5 इंच के पीस कट कर लिये हैं अब सबसे पहले हम इसे मारीनेट करेंगे तक मारीनेट करनी के लिए मैंने मसाले लिया है 1 ती स्पून काली मिर्चे पाउडर आप काली में चे कुट्री भी भी ले सकते हैं, मैंने कुट्री भी लिए हैं, इसके साथ हम लेंगे 1 teaspoon लाल विश पाउडर, 1 quarter teaspoon पाउच होटा चमचा हल्दी पाउडर और 1 teaspoon गरम मसाला और इसके साथ मैंने लिए हैं, 1 teaspoon नमक यानि सॉल्ट, ये एक अंडा, हमें अंडे की साथ ही लेनी है, 1 teaspoon जिंजर गार्लिक पेस्ट, 2 teaspoon मैदा और 2 teaspoon मैंने लिया है कॉण फ्लॉर, आप पुरा कॉण फ्लॉर भी ले सकते हो, अब ये चिकन को मैं मारिनेट कर रहे हूँ, चिकन को अच्छे से मैंने वाश कर लिया है, अब इस पे अंदर हम डालेंगे अधरक लसन का पेस्ट, 1 teaspoon मैंने डाले, इसमें अधरक लसन का पेस्ट, इसके साथ हम ये तमाम पाउडर मसाले, लाल मिर्च पाउडर, काली मिर्च पाउडर, गरम मसाला, हल्दी और नमक, इन तमाम चीजों को हम जह चिकन में एक साथ डाल देंगे, एक गरम मसाले मैंने डाल दिये, चिकन में, इसाथ में मैं डाल रही हूँ, आधा नीबू का रस, 1 teaspoon ये नीबू का रस है, इसे मैंने डाल दिया, आप इसकी जगाव वेनिगर भी ले सकते हो, और इसे अच्छे से हम मिक्स करके, मैरिनेट करनी के लिए 30 मिनेट के लिए 30 मिनेट हो चुके हैं, चिकन बहुत ही अच्छे से मैरिनेट हो गई है, मसाले अंदर तक चिकन में पहुंच गए है, अब ये देखिए, मैंने तकरीबन 7-8 कडी पते, जिसे कडी लीव्स भी करते, इसको बारी एक चौक कर लिया है, और इसको मैंने मिला दिया चिकन में, और उसके साथ मैंने मिला दी एक अंडे की सफेदी, हम अंडे की योग यानि जर्दी नहीं मिलाएंगे, सफेदी मिलाने से, चिकन बड़ी क्रिस्पी रहती है, क्रंची होती है, और योग मिलाने से नर्म हो जाती है, अब ये मैंने मिला दिया, अब इसके अंदर मैं मिला रही हूँ, दो छोटे चमचे, मैदा, all-purpose flour और two teaspoon ही मैंने मिलाया है corn flour, आप सरिफ corn flour भी मिला सकते हो, इसे मिलाकर हम अच्छे से mix कर लेंगे, यह दिखिए, चिकन अच्छे से mix हो गई है, अब हम इसे fry करेंगे, यह अंडे की सफेदी दिखिए, मैं आपको तोड़के बता अन्डे की सफेदी मैंने इस तरह अलग की है, अन्डे को उपसे तोड़कर मैंने इसकी सफेदी निकाल ली और इसे मैंने चिकन में मिला चुकी हूँ मैं, अब हम चिकन को fry करेंगे, तेल को मैंने अच्छे से heat कर लिया, गर्म कर लिया और अब उसे medium flame पर करकर हम चिकन को fry चिकन 65 के हम पीसे फ्राइ कर रहे हैं, ज्यादा high flame पर हम चिकन नहीं फ्राइ करेंगे, नहीं तो यह अंदर से कच्छी रह जाएगी और उपर से जल जाएगी, medium flame पर मैं इसे फ्राइ करी हूँ, देखिए कि इतना खुबसूरत इसका रंग आ रहा है, इसके अंदर हम मिला थोड़ा सा फूट कलर भी आप मिला सकते हैं, यह देखिए, मैंने इसके बैटर में थोड़ा सा फूट कलर मिलाया है, तो इससे इसका कलर बड़ा ही अच्छा आ रहा है, अब यह देखिए, चिकन बहुत अच्छी से फ्राइ हो चुकी है, जब निकालने का वक्त आएगा तो इससे थोड़ी देर के लिए, कुछ सेकंड के लिए हम फ्लेम को दुबारा से तेस करेंगे और यह से निकाल लेंगे, यह देखिए, चिकन बहुत अच्छी से फ्राइ हो गई है, बहुत ही क्रिस्पी है यह बाहर से, पूरे चिकन के पीसे को हम इस तरह फ्राइ कर लें 1 टी स्पून सोया सॉस, 1 टेबल स्पून मैंने लेसन को काट लिया है, और साथ में एक इंच के अधरक के तुकड़े को ग्रेट कर लिया है, आधा चोटा चमचा शकर, यानि शूगर, आधा चोटा चमचा जीरा, एक चमचा मैंने लिया है, काजू के तुकड़े, और साथ मैंने लिया है चिली गार्लिक सॉस वन टेबल स्पून तीन से चार हरी मिर्चों को तोड़ लिया है मैंने और यह करी पत्ते हैं जिसे करी लीज कहते हैं फ्रेश करी लीज इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है चिकन 65 में और इस साथ में मैंने लिया है थोड़ा सा लेसन हम डालेंगे फ्लेम को स्लो कर देंगे नहीं तो लेसन जो है वो लाल हो जाएगा हमें लाल बिल्कुल नहीं करना है यह मैंने डाला एक शोटा चमचा अधरग को मैने घरेट कर लिया था और अब यह मैं इसामिल कर हो रे मिर्चे 3 से चार ब्रचे काफी है और ये रहे कड़ी पते, कड़ी पते, इसे बहुत ये अच्छा फ्लेवर आता है, ये भी मैंने इसमें मिला दिया, अब इसे हम 30 से के लिए या बहुत करें, तो एक मिनिट के लिए से हम अच्छे से सौटे कर लेंगे, ये दीखिए, तमाम चीज़े अच्छे से सौटे हो ग इसलिए मैंने फ्लेम को स्लो कर दिया है, और इसमें दो से तीन चंचे हम इसमें पानी मिला देंगे, ताकि जो लाल मिर्च है वो अच्छे से भुन जाए, आप अपने टेस्के मुताबिक लाल मिर्च मिला सकते हैं, क्योंकि हम इसमें चिली गालिक सौस भी मिलाने वाले है तो इस बात का अब बिल्कुल धियान रखें, लाल मिर्च पाउडर अच्छे से भुन चुका है, यह देखिए, अब इसके अंदर हम बाकी की चीज़े मिलाएंगे, यह मैं मिला रही हूं इसके अंदर 1 टेस्पून सोया सौस, और साथ में चिली गालिक सौस, 1 टेबल इस् तो वह भी आप मिला सकते हैं, या सिर्फ चिली सौस भी इसमें मिलाया जा सकता है, यह देखिए, बहुत अच्छे से यह तमाम चीज़े जो है, अच्छे से सौटे हो चुकी है, अब इसमें मैं मिला रही हूं, हाफ टी स्पून शूगर, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आ दाला तो और अधा निभू करस मैंने यहां पर डाला, तमाम चीज़े बहुत अच्छे से मिक्स हो गई है, बहुत अच्छा सौस हमारा टेस्टी तैयार हो गया है, यह मैंने मिलाया हाफ टी स्पून नमक, तो यह हमारा सौस तैयार है, अब इसके अंदर मैं मिला रही हूं चिकन के पीसे जिसे हमने फ्राइ किया था, इसमें अच्छे से हम मिला लेंगे, यह देखिए पूरे चिकन के पीसे को हमें सौस में कोट कर लेना है, तो लीजिए देखिए, बहाती लजीज, बहाती टेस्टी चिकन 65 तैयार हो रही है, रेस्टूरंट का टेस्ट देने के मैंने से मिला दिया थोड़े से काजू के तुकड़े, यह ओप्शनल है, तो लीजिए तैयारे बड़ी ही टेस्टी रेस्टूरंट से भी अच्छी चिकन 65 आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राइ कीजिए और अगर आपको यह पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ, अप अब आपको यह वीडियो पसंद आया हो, तो हमें लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलिए, फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, थैंकिए